नमस्कार स्वागत है आपका देश्वा न्यूज में मैं इलीशा आपके साथ बिहार में सराब बंदी कानून अब बिहार सरकार के लिए सरदर्द बनता जा रहा है वो इसलिए क्यूंकि बिहार में जिस तरीके से सराबंदी कानून के तहत सनलिप्त अपराधियों को धड़ा-धड़ गिरफतार किया जा रहा है जिसके बाद कोट में नियाईक प्रक्रिया पेचिदा होते जा रहा है अब बिहार पुलिस को कोट की तरफ से सक्त निर्देश दिया गया है जिसमें कहा गया है कि अब बिहार पुलिस को दिल्ली पुलिस से सीखने की जरूरत है साथी साथ सुप्रीम कोट ने कहा कि जो मामले CRPC-धारा 41-A के तहत आते हैं उनमें गिरफतारी जरूरी नहीं है उसमें आप ऐसे लोगों को गिरफतार कर सकते हैं जो लग रहें कि वो भाग सकते हैं लेकिन सभी लोगों को गिरफतार करने की जरूरत नहीं है जिसके बाद अब कोट के तरफ से बिहार पुलिस को सराबंदी कानून को लेकर सक्त निर्देश दिया गया है सराबंधी कानून अब बिहार सरकार के लिए सचमुच में पिचीदाब बनते जा रहा है कोट की तरफ से अब सक्त हिदायत दिया गया है कि सभी लोगों को गिरफतार करने की जरूरत नहीं है ऐसे लोगों को बस गिरफतार करना है जो लग रहें कि वो ये भाग सकते हैं फिलाल इस कबर में इतना ही हमारे साथ बने रहने के लिए देखते रहें ये देशवा न्यूज अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब निकिया है तो सब्सक्राइब कर दें बेल आइक अंदवान ना भुले साथी साथ हमारे फेस्बुक और ट्विटर पेज को भी लाइक करें धन्यवाद